नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. आज हमारे साथ बिहार के जाने माने यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर राजेश तिवारी मौजूद है। Doctor Saheb पटना के आईजीआईएमएस में एचओडी एंड प्रोफेसर है। तो Doctor Saheb बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
आज हम बात करने वाले हैं कि देखा जाता है कि बहुत सारे लोगों को ये परेशानी होती है कि उनके पेशाब में जलन होता है, पेशाब लगातार पीलापन देता है, तो इसके पीछे का क्या कारण होता है?
पेशाब पीला होना है तो कुछ फूड आर्टिकल्स भी ऐसे होते हैं जिसको खाने से या कुछ ऐसे विटामिन्स होते हैं, बी कॉम्प्लेक्स होते हैं, उसके कारण भी पेशाब पीला होता है। और दूसरे कारण है कि जैसे कोई आदमी पानी कम पीता है तो जो शरीर में कुछ हमारे जो आरबीसीज टूटते हैं, फिर बिलीरुबिन टूटता है, तो कुछ ऐसे तत्व होते हैं जैसे यूरोबाइलिनोजन होता है जो पेशाब से ही बाहर निकलते हैं, तो उनका कैरेक्टर है कि वो पेशाब को पीला करते हैं। तो पेशाब का पीला होने का मतलब है कि वो आदमी कभी-कभी पानी कम पी रहा है। कभी-कभी ऐसा भी देखा गया कि जिस जिनको कब्ज की शिकायत रहती है, कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं, उनमें भी पेशाब पीला होता है। तो ये फूड आर्टिकल्स, कॉन्स्टिपेशन और पानी कम पीना, ये मुख्य लक्षण है पेशाब पीला होने के।
इसके अलावा जैसे हम बात कर रहे थे कि जलन का, तो जलन भी इसके कोई अलग अलग कारण हो सकता है?
नहीं, हाँ, पानी जब कब पेशाब का जो कैरेक्टर है कि वो अम्लीय होता है, एसिडिक कैरेक्टर है। तो अगर आप पानी कम पिएंगी और जैसे कुछ ऐसा फूड खाएंगी, जैसे नॉनवेज डाइट लेंगी, तो नॉनवेज डाइट जब पचता है ना तो उसमें एसिड ज़्यादा बनता है, यूरिन थोड़ा ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। या कोई खट्टा पदार्थ खा रहा है तो यूरिन एसिडिक हो जाता है। तो अगर पानी कम पिए और यूरिन ज़्यादा एसिडिक हो जाए और जब वो गुजरता है पेशाब के नली के द्वारा, तो वो उससे कारण वो पेशाब की नली में जलन होने लगता है। तो ये मुख्य कारण है जलन के।
तो अगर देखा जाए तो एक बीमारी है पीलिया, जॉन्डिस जिसे कहते हैं, तो ये सब जो लक्षण है ये उसके भी हो सकते हैं?
बिल्कुल, पेशाब पीला तो जॉन्डिस में होता ही। मैंने जो बताया है वो बिना किसी बीमारी के जब पेशाब पीला हो तो उसके कारण मैंने बताया, लेकिन जॉन्डिस एक मुख्य बीमारी है जिसमें पेशाब पीला होता है।
तो अगर ऐस, ऐसा
और उसमें आँख भी पीला हो जाता है, पेशाब ही नहीं पीला होता, उसमें आँख भी पीला हो जाता है।
तो अगर ऐसे अगर किसी को परेशानी हो रही है, पेशाब में जलन हो रहा हो या फिर पेशाब का पीलापन होना, तो ऐसे इलाज भी इसका संभव है?
बिल्कुल, वैसे लोगों का पहले तो हम लोग हिस्ट्री से पता करते हैं कि क्या कारण है। जैसा कि आपने भी बताया कि एक जॉन्डिस भी एक कारण है, तो वो एग्जामिन फिर करते हैं मरीज़ को, आँख देखते हैं, लीवर देखते हैं, क्योंकि लीवर की बीमारी से जॉन्डिस होता है। तो पहले तो कारण पता करते हैं, फिर हम लोग बताते हैं कि पानी थोड़ा आप पानी की मात्रा बढ़ा दें। पानी कितना पीना चाहिए ये लोगों को हम लोग बताते हैं कि जब पेशाब का रंग पानी की तरह हो तो आप समझिए कि आप पानी सफिशिएंट पी रहे हैं। जैसे गर्मी के दिनों में शरीर में जो पानी होता है ना, जो हम पीते हैं, वो दो ही माध्यम से बाहर निकलता है, या तो पसीना से निकले या पेशाब के माध्यम से निकले। तो अगर गर्मियों में देखा गया है खासकर जब पसीना ज़्यादा निकलने लगता है और पानी कम पीते हैं आप, तो पेशाब में जलन भी होता है और पेशाब का रंग पीला भी हो जाता है।
अगर बात कर ले कि पेशाब का रंग पीला हो रहा है तो कैसे कोई समझ सकता है कि अगर उसके पेशाब का अलग-अलग कलर से जैसे बात कर ले तो नॉर्मल क्या है और किसी तरह की बीमारी के लक्षण क्या है?
नॉर्मल कलर तो जब पेशाब का रंग पानी की तरह हो तो समझना चाहिए कि पेशाब सही हो रहा है। अगर पेशाब पीला हो रहा है तो पहले तो ये जो जो घरेलू उपचार है, पानी ज़्यादा पीना या फिर ये देखना कि कोई ऐसा खाना तो हमने नहीं खा लिया है जिसके कारण पेशाब पीला हो रहा है, या कोई दवाई तो नहीं खा रहे हैं जिसका रंग पीला है, तो ये सब कारणों से भी पेशाब का रंग पीला होता है। और फिर अगर इसके बावजूद अगर शक रहता है तो हम लोग यूरिन टेस्ट करा कर देख लेते हैं कि यूरिन टेस्ट से पता चल जाता है कि यूरिन में कोई खराबी तो नहीं है।
जैसा कि आपने खाने पीने का भी जिक्र किया, आजकल लोग चाय कॉफ़ी का ज़्यादा सेवन करते हैं, तो चाय कॉफ़ी पीना इस पे असर डाल सकता है?
चाय कॉफ़ी पीने से पेशाब का रंग पीला नहीं होगा। चाय कॉफ़ी पीने का एक साइड इफ़ेक्ट जो पेशाब पे होता है कि ये थोड़ा सा इरिटेंट है, तो चाय पीने से और डाययूरेटिक है, तो चाय पीने के बाद आप देखेंगे कि पेशाब ज़्यादा लोग करते हैं और अर्जेंसी की समस्या हो जाती है। जैसे ओवर एक्टिव ब्लैडर एक ग्रुप ऑफ सिम्टम्स है जो महिलाओं में खासकर देखा गया है, जिस उस उसमें पेशाब का बार बार होना, उसका लक्षण है पेशाब का बार बार होना, पेशाब लगे तो रोक नहीं पाना और ज़्यादा नहीं समय व्यवस्था हो पाई पेशाब करने की तो कपड़ा भी खराब हो जाना। तो पेशाब और कॉफ़ी ज़्यादा पीने से देखा गया है कि पेशाब की फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है और थोड़ी अर्जेंसी भी बढ़ जाती है।
तो शुक्रिया Doctor Saheb, जो आपने जानकारी साझा की उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो आप डॉक्टर राजेश तिवारी को सुन रहे थे, जिन्होंने हमारे साथ जानकारी साझा की है कि अगर पेशाब पीलापन दे रहा है या फिर उसमें जलन हो रही है तो उसके क्या कारण हो सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, साथ ही Doctor Saheb से आपके क्या सवाल है हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।